Hello everyone, welcome back to my channel. और आज की इस वीडियो में हम करेंगे estimation of a sample of bronze. तो ब्रॉन्ज के अंदर होता है Copper and tin mainly. तो हम Copper का एस्टिमेशन करेंगे by iodometric titration and tin को हम एस्टिमेट करेंगे बाय यूजिंग ग्रेविमेट्रिक टेक्निक। तो सबसे पहले आपको जो भी ब्रॉन्ज का सैंपल गिवन है इसको आपको डिज़ोल्व कर लेना है कॉन्सेंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड के अंदर। ये पूरी तरीके से डिज़ोल्व नहीं होगा, आप नीचे देख सकते हैं अभी पूरा डिज़ोल्व नहीं हुआ है ये, और इसके अंदर से रेडिश ब्राउन कलर के ये फ्यूम्स निकलेंगे, इनको आपको इवॉल्व होने देना है। इसके बाद में हम अबाउट फाइव टेन मिनट्स बाद में इसमें अप्रॉक्सीमेटली टेन एम एल का हम डिस्टिल वाटर इसके अंदर ऐड करेंगे और डिस्टिल वाटर ऐड करने के बाद में आपको कुछ इस तरीके का क्लियर सोल्यूशन मिल जाएगा। इसके बाद में हम इसको रखते हैं हीटिंग प्लेट के ऊपर फॉर अबाउट फिफ्टीन मिनट्स। तो हीटिंग प्लेट के ऊपर आप इसे हीट होने देंगे और इसके अंदर होते हैं फॉर्मेशन ऑफ वाइट प्रेसिपिटेट और ये ब्लू कलर का कुछ सोल्यूशन आपको ऑब्टेन हो जाता है। तो जो वाइट प्रेसिपिटेट आएगा उसको आपको फॉर्म होने देना है, तो तब तक हम इसकी हीटिंग आराम से करते रहेंगे। जैसे ही आपके इतने मिनट्स हो जाते हैं आप इसको हटाकर रख सकते हैं और कूल डाउन होने के लिए हम इसको छोड़ देंगे। जैसे ही हमारा सोल्यूशन कूल डाउन हो जाएगा इसके बाद में हम जाएंगे सोल्यूशन बनाने के लिए। तो जो भी हमने यहाँ पर हमारा प्रेसिपिटेट आया है उसको हमें पहले फिल्टर आउट करना पड़ेगा using Whatman filter paper. So ये 250 एम एल का स्टैंडर्ड वॉल्यूमेट्रिक फ्लास्क है, इसके ऊपर हम फनल लगाकर एंड वॉटमैन फिल्टर पेपर की हेल्प से जो है सोल्यूशन को फिल्टर आउट कर लेंगे। जो भी होगा फिल्ट्रेट वो आपका नीचे आ जाएगा स्टैंडर्ड फ्लास्क के अंदर एंड जो भी प्रेसिपिटेट होगा, जो वाइट प्रेसिपिटेट फॉर्म हुआ था वो आपका रह जाएगा फिल्टर पेपर के ऊपर। तो इस तरीके से आपको फिल्टर कर लेना है थोड़ा-थोड़ा करके। और अगर कोई भी आपका जो पार्टिकल्स हैं, जो प्रेसिपिटेट है, अगर वो स्टिक कर गया है इसकी वॉल्स पे, तो आप डिस्टिल वाटर की हेल्प से भी इसके अंदर, अ, उसको डाल सकते हैं।
सो, यहाँ पर कुछ प्रेसिपिटेट जो है वो उसकी वॉल्स पर स्टिक कर गया था, तो मैंने यहाँ पर डिस्टिल वाटर की हेल्प लेकर इसके अंदर उसे ट्रांसफ़र कर दिया था। तो यहाँ पे भी इसमें वाटर ही ऐड करना है हमें वॉल्यूम मेकअप करने के लिए, तो इसीलिए हम डिस्टिल वाटर यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। जैसे ही आपका ये पूरा हो जाता है तो इसके बाद में हम इसे साइड में रख देंगे ताकि इसका जो फिल्ट्रेशन प्रोसेस है ये चलता रहे और हम प्रोसीड करेंगे अपना स्टैंडर्डाइजेशन स्टेप की तरफ। तो आपने जो स्टैंडर्ड कॉपर सल्फेट का सोल्यूशन प्रिपेयर किया है, यहाँ पर मैंने एम बाई फोर्टी का प्रिपेयर किया है हंड्रेड एम एल स्टैंडर्ड फ्लास्क के अंदर। तो उसके लिए मैंने रिक्वायर्ड अमाउंट जो है कॉपर सल्फेट पेंटाहाइड्रेट का वे किया था और उससे मैंने सोल्यूशन प्रिपेयर किया है। इसमें से मैं प्रिपेयर आउट कर रही हूँ twenty M L standard copper sulphate pentahydrate solution. यहाँ पर ब्यूरेट के अंदर हमने लिया है सोडियम थायोसल्फेट सोल्यूशन। तो iodometric titration है तो थायो सोल्यूशन के साथ में करते हैं जो कि हमारा जाता है ब्यूरेट के अंदर। तो यहाँ पे ट्वेंटी एम एल पिपेट आउट करेंगे, मैं बता चुकी हूँ ये हॉरिजॉन्टली हम देखते हैं एकदम सामने से, और इसको हम ट्रांसफ़र कर लेंगे कॉनिकल फ्लास्क के अंदर। जैसे ही आप ट्वेंटी एम एल इसके अंदर पिपेट आउट कर लेते हैं, आपको इसके अंदर सोडियम बाइकार्बोनेट ऐड करना है अ पिंच, जब तक कि टर्बिडिटी नहीं आ जाती है। सो ये सोल्यूशन है टर्बिडिटी आने के बाद में। इसके बाद में मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ यहाँ पे acetic acid. Drop wise add करेंगे जब तक कि आपकी टर्बिडिटी डिसअपियर नहीं हो जाती है। तो डिसअपियर होने के बाद में आपको क्लियर सोल्यूशन मिलेगा कुछ इस तरीके का। इसके बाद में हम इसमें about one spatula potassium iodide add करेंगे के आई। जैसे ही आप इसके अंदर के I add करेंगे तो आपका सोल्यूशन टर्न हो जाएगा ब्राउन कलर के अंदर।
उसको हम कवर अप करके और रख देते हैं डार्क में। सो डार्क में आपकी आयोडीन लिबरेट हो जाती है। सो फाइव मिनट्स वेट करने के बाद में आप इसको निकाल के और टाइट्रेट कर सकते हैं थायो सोल्यूशन के साथ में। आयोडीन लिबरेट होने के बाद में आप देख सकते हो उसका डार्क ब्राउनिश कलर है और हम इसको टाइट्रेट करेंगे थायोसल्फेट सोल्यूशन के साथ में जब तक कि ये पेल येलो कलर में नहीं हो जाता है। जैसे ही पेल येलो कलर आ जाता है आपको इसके अंदर स्टार्च इंडिकेटर ऐड करना है, वन और टू ड्रॉप्स आप ऐड कर सकते हैं। तो आपको कुछ ब्लू ब्लैक कलर का यहाँ पर सोल्यूशन ऑब्टेन हो जाएगा। इसको देन हम अगेन उसी ब्यूरेट से सेम वहीं से हम कंटिन्यू करेंगे रीडिंग और थायोसल्फेट के साथ में टाइट्रेट करना है। ड्रॉप वाइज आप ऐड कर सकते हो और रीडिंग आपकी बहुत जल्दी आ जाएगी स्टार्च के बाद में। तो यहाँ पे हम जो है वाइट कलर को देखते हैं एज एंड पॉइंट, कलरलेस नहीं जाएगा, ये वाइट कलर में जाएगा। तो जैसे ही आपका पूरा सोल्यूशन का कलर वाइट हो जाता है तो वो आपका एंड पॉइंट है। अगर हल्का सा भी वो ब्राउनिश कलर है यानी कि वो आपका एंड पॉइंट नहीं है। इसी तरीके से मैंने यहाँ पर थ्री कॉन्कॉर्डेंट रीडिंग्स ली हैं स्टैंडर्डाइजेशन ऑफ थायोसल्फेट के लिए भी। और इसके बाद में मैंने 250 ml वाला जो सोल्यूशन है उसमें मार्क तक वॉल्यूम को मेकअप किया और सेम ही टाइप की मैंने टाइट्रेशन परफॉर्म की जो हमारा सैम्पल गिवन था उसके साथ में भी। तो जो मैंने 250 के अंदर अपना मेकअप किया था वॉल्यूम, उसमें से मैंने 20 ml पिपेट आउट किया, देन उसमें sodium bicarbonate, acetic acid, K I add किया, इसको हमने रख दिया डार्क के अंदर। इसके बाद में हम वेट करेंगे, उसके बाद में हम इसको टाइट्रेट करेंगे थायो सोल्यूशन के साथ में।
सो, आप देख सकते हो मैंने सेम ही प्रोसीजर फॉलो किया है, क्योंकि हम यहाँ पर Copper का ही एस्टिमेशन कर रहे हैं तो iodometric titration हमें फॉलो करना है इसके अंदर। अब टिन के एस्टिमेशन के लिए हमें चाहिए यहाँ पे ये सिलिका क्रूसिबल। ये कुछ इस तरीके की दिखती है। सबसे पहले हम इसकी वॉशिंग करेंगे डिस्टिल वाटर के साथ में। तो डिस्टिल वाटर से वॉश करने के बाद में हम इसको जो है वाइप आउट कर लेंगे और इसको ड्राई करेंगे अच्छे से। जब ये पूरा ड्राई हो जाएगा तो हम एक बार इस एम्प्टी क्रूसिबल का वे ले लेंगे कितना है, बिकॉज हमें इस वे को सब्ट्रैक्ट करना होता है। तो एम्प्टी क्रूसिबल का आपको एक वे लेना है और ये आपको थ्री टाइम्स लेना है। तो तीन बार आप मास ऑफ एम्प्टी क्रूसिबल लेंगे वेइंग बैलेंस की हेल्प से। तो यहाँ पर मैंने जो है वे ले लिया है तीन बार।
और ये जो आपका प्रेसिपिटेट आया था वाइट कलर का।
वॉटमैन फिल्टर पेपर के ऊपर, इसको हम फिल्टर पेपर के बीच में प्रेस करके जो भी इसका मैक्सिमम जो उसमें वाटर वगैरह है उसको हम यहाँ से रिमूव करने की कोशिश कर रहे हैं। और उसके बाद में जो हमने क्रूसिबल वे किया है उसके अंदर हम इसको फोल्ड करके डाल देते हैं और इसको लगा देते हैं फिर हम हीटिंग पे। तो ये आपका जाएगा फर्नेस के अंदर। फर्नेस का टेम्परेचर अराउंड 900 और 1000 के बीच में होता है, तो वो काफ़ी हाई टेम्परेचर होता है, उसको हम टोंग्स की हेल्प से वहाँ पर रखते हैं।
तो फिल्टर पेपर विद प्रेसिपिटेट आपने जब फोल्ड करके सिलिका क्रूसिबल के अंदर रख दिया, उसके बाद में इस तरीके से फर्नेस के अंदर हम इसे डाल देते हैं। यहाँ पर अराउंड अभी 760 है टेम्परेचर जो है इसका। ये है क्रूसिबल विद द प्रेसिपिटेट। तो हीटिंग करने के बाद में कुछ इस तरीके का दिखेगा और इसको अब आपको जो है ठंडा होने देना है। पहले तो कूल डाउन होने के बाद में हम इसको वे करेंगे। तो ये आपका आएगा क्रूसिबल और मास जो आया है आपका प्रेसिपिटेट का, दोनों का वे आएगा एक ही साथ में। और इस टोटल में से अगर आप क्रूसिबल वाला माइनस कर देते हो तो आपके पास में आएगा सिर्फ mass of the residue that is tin. So इस तरीके से हम करते हैं कॉपर एंड टिन का एस्टिमेशन। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।